असलाम अलेकम फ्रेंट्स वेल्कों बैट क्यों नियू व्लाग कैसे हैं आप सब आयोप जहां भी होंगे अपनी पैमिली के साथ अपनी प्यारों के साथ अपनी लाइफ को इंज्वाय कर रहे होगे आज का व्लाग बहुत ही जदा इंटरस्टीट होने वाल आप नोगों मिस्स नी करना एंड तक देखने आप लोग देख रहे हैं के हम लोग के साथ करें और हम जाने लगिए कहां एरपोर्ट पू जाने लगिए यह आप लोगों को अभी मताते हैं लेकिन ज़ली से पहले बा बच्चे और मैस बैठ चुके गाड़ी में लेकिन मैं एक चीज भूलगी अंदर से मैं जल्दी से ना बाग्या वह चीज पकड़ना हूँ मैस लेना बोलना शुरू करने मेरी अच्छी खासी दोल लगी रही है बस जल्दी से चलते हैं चले भी बिसमिल्ला रह्मान रहीम निम्रा भी अपनी कार सीट में बाइट किया और शिज आपे पिछो के बढ़ जल्दी से गुड़ बॉई चलो जल्दी से दुआ पाल लगते हैं अज मुसम जो ना को बहुत गर्मी है ना तो हबस बना पड़ा हुए है मुसम का कुछ नहीं बता जब गर्मी काव दूब काव पारिश और जब घर्मी बढ़ती ना तो गर्मी तो बिल्कुल बर्दाश्ट नहीं होती है ना मुझे तो बस यही टेंशन बनी थी कि कि ट्राफिक ना आगे मिल जाए और ट्राफिक मिलगी ना तो फिर आपको पता है एरपोर्ट पर पहुंचते पहुंचते वैसी ना देर हो जाएगी फाइल एरपोर्ट का ना जो साहीं नजर आगया तो यहां से एरपोर्ट इती किल करते हैं मैं सारे किसारी क्लिप आप लोगों के साथ शेयर करा करूं और वो सामने जो में जुम इन करें दखारी तो एरपोर्ट था जब भी आप किसी को रसीव करने जाना तो एरपोर्ट पे मज़ा उसी बात कैद को आप उनके आने से पहले पहले पहां पर पहुंच अगर आप बाद में पहुंचे था फिर वो एक्साइटमेंट नीना मिलता यार जल्दी से जी करते हैं जी गारी पार्क यहां से लेंगे जी पार्किंग की टिकेट अलहम्दुलिल्ला जी हम लोगों ने पार्किंग लगा दी है और पार्किंग देखें प्यूटी बूटी फॉल गटियं दे सामने पार्किंग लाई इसी भी अपनी सा डीवी बहुत ही ब्यूटी फुल है माशाला माशाला और बच्चे मैं आसनी का रहें अभी हम किच से जायेंगे जी बाहिर के चला दो तक जाने हैं उसका पता दरेकि पिछले बार जब पाकिसान गया था शम्सा कहला हुमारे साथ गए तो इसलिए पूछ रहा है वामा चामा कहला का आए है तो जादे की चम्मा कहला भी एर कोड़ मेरी बैक साइड पर आजी सारी पारकि एरपोर्ट इसी एरपोर्ट पे जब आपने पाकिस्तान जाना हो ना तब आओ ना अल्ला इतनी फीलिंग आती है बंदा इतना एक्साइटेड होता है हवाहों में उड़ रहा होता है साथ ना एलीवेटर ले लेना यही बैस होती है एसकुलेटर से ना फिर मन बड़ा डर लखता है बच्चे छोटे हैं ना आरे आरे मामा स्टैंड नेक्स्तो ममा गुड़ बॉइड कर दिया तो हम इसलिए आया क्योंके अम्मी आ रही है पाकिस्तान से और मेरी भाबी भाइया बच्चे साब आ रहे हैं तो इसलिए हम लोग एरपोर्ट पे आया हून लोगों को लेने के लिए अरप पे जब भी आना इतना ज्या के लिए स्केर्टी इस आल्वेस नंबर वन टेड़ पाले डोर से अमी लोग आएंगे और हम लोग आके यहां के अभी बेट का रहे हैं बच्चे यहां थे दोनों से अरुमास फ्लाइच कर नेगे यह रहे ज़िए को ना रहे है इधर तो बताओ को ना रहे हैं पर ना रहे अम्मी रूशी और अम्मी रूशी और सब आ रहे हैं आ कि चेना एयर्पोर्ट पर आ कि यह करते हैं घर में तो नहीं कम जगा लिखती है रखता है बाग देज़ दो रिख़्ों अभी देखो यहां पर फूल बीचने हैं मस्ती में असलाम लेकोम है अश्लाम लेकोँ अल्हम्दुलिल्ल है अब हम लोग आ चुके हैं गाश्पिक करेंगे और फिर भी किना के घरांगे हमारा डिलार निया अब सब लोग लेके लगजी बाहिर गे थे सारी अलहम दलीला लगे जा गए हैं तो मैं यहां पे ना खड़ी कि मैंने का चलो मैं इंग बाइक के पास खड़ी को आप लोग जल्दी से ना जो है ना बासी के लगजा ना गाड़ी में रखवा ले तंदू इस प्रॉम पाफिस्तान चल लोग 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 निचा जाएं बाकि सब चले गया क्योंकि उन्होंने गाड़ी पार्क नहीं की थी हमने गाड़ी पार्क की थी तो बास भी चलते इदर वाली साथ पे निया है अच्छा इदर वाली साथ पे तो शोरी चला चला आज वाली जगह से निकलते हैं पाहिर अला मदो इलिल्ला जी फैंस हम लोग पस पहुंचने लगे हैं बल्कि पुंच चुके हैं और जग्दी से आपकाड़ी पार्क लगाते हैं और हम लोग बाईस्मान के घर आएं अधिनर आज उदर हमने आगे भी बताया था चांद सामने आसमान पे ऐसे चमक रहा था और इतना खुबसूरत लग़ा था लेकिन जैसे मैं जॉम इन किया तो वो ना मेरे से कैमरा हील रहा था गाड़ी में बैठे तिना तो ना वो क्लियरली नहीं नज़राया तो अभी देखे कितना ढार्क हो गया और हम निकने लगे है घर के लिए वापस आ चुके है जी वापस गाड़ी में और हम जाने लगे दिशी घर वापस और थैंक यू सो मच माभी खाना बहुत मज़दार था बहुत ज़दा इंच्वाइ किया और अभी जी निकल चुके है घर के लिए और आज का जो व्लाग इसको यहीं पर एंट करेंगे आई होप आप लोगों को अच्छा लगए अच्छा लगए तो मेरे चैनल को सब्स्राइब करना मेरी वीडियो को लाइक करना शेयर करना दौब में याप रखना फिर मिलेंगे गुद नाइट टेक कियर अलाहाफीस